हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पपीता खाने से हमारे शरीर में क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं। पपीता हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद फल है। आप पका और कच्चा दोनों तरह से पपीता खा सकते हैं। पपीता खाने से शरीर गंभीर बीमारियों के खतरे से बचता है। पके पके पपीते को आप फल के रूप में खा सकते हैं। वहीं कच्चे पपीते से आप कई तरह की सब्जियां बनाकर खा सकते हैं। पपीता पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें विटामिन, एंजाइम, न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो पेट से जुड़ी परेशानियों को दूर करते हैं। कच्चे पपीते में vitamin A, C, E, B और मैग्नीशियम, पोटेशियम जैसे मिनरल पाए जाते हैं। ऐसे में आप आपको पपीता का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ख़ास तौर से महिलाओं को अपनी डाइट में पपीता ज़रूर शामिल करना चाहिए। महिलाओं को पपीता खाने से कई फ़ायदे मिलते हैं। कच्चे पपीता से आप कद्दू के जैसी सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं। पपीता के कोफ्ते बनते हैं। इसके अलावा आप चावल और दाल में डालकर इसे उबालकर खा सकते हैं। आप पपीता को उबालकर ऐसे ही खा सकते हैं, चाहे तो इसमें आलू मिलाकर भी खा सकते। पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है। इसमें विटामिन, एंजाइम, न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो पेट से जुड़ी परेशानियों को दूर करते हैं। कच्चे पपीते में vitamin A, C, E, B और मैग्नीशियम, पोटेशियम जैसे मिनरल पाए जाते हैं। ऐसे में आपको पपीतो आपको पपीता का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ख़ास तौर से महिलाओं को अपनी डाइट में पपीता ज़रूर शामिल करना चाहिए। महिलाओं को पपीता खाने से कई फ़ायदे मिलते हैं। कच्चे पपीता से पपीता खाने से शरीर को भरपूर फाइबर मिलता है।
आप।
इसे।